वेल्काम टू हरे किष्णा बायलोजी तो आज आमें डिस्कस करिवा इंप्रोब्ड हर्टी कल्चुराल भराइटीज जो तरह में देखिवा मून डस्ट कार्नेशन्स पावद रहे तुम जो मैंने नुआ करि मा चैनल को आश्चेंदी प्लेश सब्सक्राइब करूं तो तास डिस्कस करिवा आजरे टोपिक इंप्रोब्ड हर्टी कल्चुराल भराइटीज जो तरह में देखिवा मून डस्ट कार्नेशन्स पावद रहे तो आरंभो करिवा इंप्रोब्ड हर्टी कल्चुराल भराइटीज तो यह हर्टी कल्चुराल भराइटीज उटेवा में एट की देखिवा जुटा की मूंडॉस्ट कार्नेशंस बावदर है जो इसके मूणडॉस्ट कार्नेशंस वुद की एफ्वे टीहिशिंक आथा अब्रोम कान रौट ची वाुदर अमे देखिवा यह जो हर्तिकुल्चुरल भार्टिकुल्च वार्टिकुल्च जो ताम को चुन। अहा अब्रग आप्नूल्च पॉच आपट अप्निकुल्च्टुर अध्निस्पनसेब। अभिर कुल्च्रीज टाए सेक्टर सीडिनेट टेंडात सम्हक्राइब की अधा फेक्टिन काड़्यदाई crops, ornamental crops, medicine, medicinal plant, aromatic, spices so these even of plantations also so these plantation crops these all are included in the horticultural sector so transgenic technology has made significant contributions for production of improved horticultural varieties ये जो ट्रांस्जेनिक टेक्नोलोजी यूज करेकी आमी बड़त्वान देख्विवा जी horticultural variety की भड़ी भाबर इंप्रोब करा है ची जो genetically modified flowers are widely accepted and offer economic benefits जो उड़ाको अमरो विशसकरी की जेनेटिकली modify करा होची जो flowers उड़ाको तो उड़ाको widely accepted होची एकनोमिकली benefits बहुत चरा अश्ची चो ट्रांस्जेनिक टेक्नोलोजी has been utilized for production of ornamental plants and new varieties have been developed तो नो ये किसरे ट्रांस्जेनिक जो टेक्नोलोजी विशसकरी के आमान जो क्रिमेंटल प्लांट्स उड़ाको जोड़ार होची विविन प्रकार जो भरेटीज एम डेफलाप करी पावच्चु तो रोज क्रिसंत्यमम एबंग कारनेशन बा डायान्थस कारफाइल कारियोफाइलस जोड़ाको और इम्पोर्टन्ट फ्लावर्स तो इस फ्लावर उड़ाको विशसकरी की जेनेटिकली मोडिफाइड कराऊची वा अम्रो इस फुझे इंप्रूब्ड हर्टी कल्चुराल भरेटीज डवलप कराऊची थ्रू ट्रांसजेनिक टेक्नोलोजी थ्रो रे तो नो सी प्लांट वि आञ डियाएड फलावर्स सौल्ड इन दर वार्ट वल् जो जो फास्ट जिनेटिकली मोडिफाइड फ्लावर्स शो ट्राइच苔र ब्रीडिटिग टेकनीक सकेनल स्कैनल प्रॉकरीस। केलीज उट सभूर्स भूर्स वीच डोन थ्यानट आ कर इन नाचर तो ड्वीजी चैन नहीं तो बट ट्रांस ट्रांसनिक टेक्नलोजी थो रहे इव प्रकार प्लाइंट ड्लुउ ड्यू अंड फ्रूरब्ड पर्ट जुड़े की नर्मल ब्रीडिंग टेखनीक रे-क बॉसिपल है नाहीं So, pigments impart color to flowers and fruits. So, flavonoids and carotenoids are widely distributed plant pigments. Carotenoids are responsible for bright yellow or orange color of flowers. While the flavonoids impart attractive red, pink and blue color. Carotenoids and flavonoids are widely used. So, these are the two types of color. So, this is the most important group of flavonoids. Anthocyanin pigments, which are the most important group of flavonoids, anthocyanin pigments. Flavonoids group pigment, which is responsible for scarlet to blue color flowers. This is the type of anthocyanin present may vary from plant to plant or fruit to fruit. So, the type of anthocyanin present may vary from plant to plant or fruit to fruit. डिफ्रेंट प्लांट केसरे में डिफ्रेंट कालर देखी था हूँ विससकरी कि दिदे में ब्रिंजल कथा देखी हूँ जुडएको तुसमें इस्टन ब्लु इस कलर ही था है तो सी उड़ा का में जुटायम कोई चू तो बात अम्रों जू रही ची जू पॉम्ग्रानेट र प्रितार जू रोशाटाट के ब्लु इस कलर रहा है तो नो शीसु पार्ट रही था है तो देर आरे डिफ्रेंट तैप्स आफ आन्थो श्यानिन आंथो श्यानिन जीम दिखी मने करो सम्फूर्ट्स कंटेंड ओनली वान टाइप अफ आन्थो श्यानिन फोर एक्जांपल श्यानि दिन था है फोर अप्स आपण आपल रहा है तो छिखी मने कर दो पीच अपल चेरी अंघ क्डेंड ओन आंद देल्फीन दिन ब्लु पर अजा प्रिंजा स्यानिस क्क्डेंट ओन मॉल्त पूर्ट आन्थो श्यानिन कि अच्छिए अवा है तो एज़िते पारी आपल चेरी इमाना केसर रहत लावले डल्फिनी दिन जुटे की mostly responsible for expressing blue color तो सी डल्फिनी दिन विशसकरी की रहता है अमर एग प्लांट आपंग पॉम्ग्रानेटर विशसकरी की रहता हैं तो similarly some ornamental plants like petunia and dianthus contain only one main type of anthocyanin that is called delphinidine जुटे की अमरो ornamental plants petunia and dianthus यह मान को पाखरी यह प्रकार anthocyanin pigment रहता है रहता है रहता है जुटे हुए रूज आपंग तुलिफ पोसेस mixture of anthocyanin रूज आपंग तुलिफ केसरे mixture of anthocyanin रहता है so the delphin pigments imparts purple mauve and blue color to flowers so in case it is zynta which is currently responsible that is F3-5-H that is flavonoid 3-5-hydroxylase zynta catalyzes the production of blue color anthocyanin pigment delphinidine and its other derivatives so e-gene which is currently responsible for e-delphinidine anthocyanin pigment developed query so F3-5-dash as zynta is absent is absence double repeat so is absent in roses and carnations and hence delphinidine pigments have never been found to exist in roses and or carnations so therefore blue colored roses and carnations cannot be produced by traditional bidding experiment so ema na kae sri jho amura rose ebun carnation kae sri ema na kae sri ee f3-5-gene no thai absent roi tha hai so shithi pae hi maine kebibhi shifra karar naturally character ko express kori parantin hai ba blue color character ko express kori parantin hai so shithi pae hi a team from an australian company that is florizen wanted to make a blue colored rose but encountered problems while transplanting genes the team extended their techniques to carnations of which are easier to manipulate so that is zine was over expressed in carnations under the control of a constitutive promoter the constitutive promoter the constitutive promoter control ray a carnation under the control of a constitutive promoter is a carnation under the control of a carnation under the control of a carnation under the control of a plant produce anthocyanin about 70% to 70% to 70% to 70% of which constitute delphi need in derivatives see plant exhibited exhibited only marginal color blue color blue color so shithi pae hii shamani chanye le pooni thore thar jo expression rate ta bada hai hai chanye le so further increase the concentration of delphi need in it is important to reduce the complete is in competition between two endogenous enzymes of the anthocyanin pathway that is dihydro flabonol flabonol four reductase by dfr and flabonoid three hydroxylase gene from their substrate you know the enzyme pathway uh um gene acela visage kari ki udala dfr gene udala f3h gene so you know therefore adi ka pala karek kariakala colorless carnation ko choose kariakala varieties ko choose kariakala dfr gene notila even petunia jothari f uh flavonoid three five hydroxylase gene under the control of promoter from the snapdragon snapdragon chs gene so along with petunia dfr gene under the control of law constitutive promotor where introduced what on c duty jac education you take f3-5-2 hydroxylase वंग पेटुनियर घुटिये एफ़े अबगाफी हगोय नेगी बतान इंट्रोड़ीूज कुराय गरा ओला श् Champions स से लेङले आपको ओर यहfish क्राया हेरते इन इन आफुपी निज्या उएरिवेटिप कुणब partnerships चिला हम यह 15 लेख नेधिलू colorless वाला तो शी बड़तान color change आला तो carnations which were earlier colorless become blue color आफर दो बड़तान शी जो colorless तिला ये बड़तान आम्या blue color वाला carnation पाएलें ये जो फ्लोरीजन जो company द्वार त्यारी है थिवा जो varieties कोड़ा को विशसकरी के मून डॉस्ट अबंग मून ग्लू जो टैकी लेलियाक और blue colored carnations created by florigin जो दीज ट्रांसजनिक carnations were subjected to regularly regulatory scrutiny and were declared safe for commercial use जो याको regularly देखा गला जो यी प्रकर कार्नेशन्स टाइकिछी disadvantages रहुची की बाव यी कुनोसी ख्यती कोड़ चीकी अन्यो प्लांट्स पुरती तो सी सबु जिन्चो को भला आपर देखा गला येबं तक कमर्सियल यूज में declared करा गला so they were fast grown in commercial in 1977 1997 so since then these blue color carnations are blooming in the global market so what are the advantages of moon dust carnations genetically modified blue carnations pose no threat to the environment because these GM carnations are not related to any significant weed species in Australia विशसकरी की देन देखिवा तो यी जो विशसकरी की eco friendly रहला कुनोसी threat create कोर नहीं environment पोड़ थे so next ला carnations varieties are infertile यामने हुची infertile यामने हुची infertile एज यामने को केसर सीड प्रोड़ उस हुए नहीं तो इसे पहें इस अर्ड़ वेराइटीज और इन फोड़ थे लोग यार जो पोलें जो रहता है यह पोलें बहुत काम रहता यह बोर्यड फॉर्म रहता है जो टेकिए वीज द्वाराइज द्वारें के रहता हैं करनेशन के नाट बी प्रोपागेटेड वेजी डिटिवली जो टेकिए रेस्टिक्टिंग द्यार स्प्रेड याको अमें जो नर्मल करनेशन जो फेजी डिटिवली प्रोपागेटेड है पर नहीं तो यह थिला अमरो इंप्रूब्ड हर्टिकल्चराल भराइटीज बावदरे जो तरह हम देखिले मून डोस्ट रोजो मून डोस्ट कारनेशन बावदरे तो थेंक यू फर वाचिंग तिल अन्ड प्लीस सब्सक्राइब लाइक अन्ड शेर